ओके, सो, uh, ठीक है, तो अभी जैसे मुन्ना भैया ने अनाउंस किया कि क्लास जो बची हुई थी वो आज हम रहने देते हैं, कुछ बच्चे कंफर्टेबल नहीं थे, क्विज थोड़ा लंबा ही है, ये एक्चुअल एग्जाम जैसा ही हो गया, थोड़ा आई थिंक तीन घंटे के अराउंड की क्विजिंग हो गई। ठीक है, तो अभी इस क्विज का डिस्कशन कर लेते हैं। क्वेश्चंस तो वैसे सिंपल ही थे, बट फिर भी हम ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन तो यही था कि बॉडी पे चार्ज है और बताना है कि नंबर ऑफ एक्सेस या लेसर इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं इस पे। तो ये तो हमने स्टार्टिंग वाली क्लास में देखा था कि कोई भी बॉडी अगर चार्ज होती है तो उसके पीछे रीजन क्या होता है कि या तो उस पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का एक्सेस होता है या फिर डेफिशिएंसी होती है। तो कितनी होती है, तो उसके लिए जो चार्ज है, चार्ज बोल रखा है, चार्ज वन कूलम है, तो बेसिकली हमें सिर्फ Q is equals to N E कर देना है, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है ई, तो फिर यहाँ से हमें बस एन निकालना है, तो वो क्यू अपॉन ई आ जाएगा। क्यू दे रखा है वन कूलम और ई होता है इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा और ये आंसर डी हो जाएगा। सिर्फ ये ऑर्डर दिख रहा है कि बेसिकली ये क्या हो जाएगा कि this is ten upon, ten upon one point six कर सकते हैं और into ten to the power eighteen कर सकते हैं। तो टेन अपॉन वन पॉइंट सिक्स करोगे तो फिर ये सिक्स पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। बाकी ऑप्शंस तो लॉजिकल थे ही नहीं, तो एग्जैक्ट अगर कैलकुलेट नहीं भी करोगे तो बाकी ऑप्शंस देख के तुम डी ऑप्शन सही तो ऐसे भी बता सकते थे। अच्छा, इसमें अब, अब पॉजिटिव होंगे नेगेटिव होंगे वो डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रॉन्स का एक्सेस या नेगेटिव डिफिशियंसी। अगर एक्सेस होगा इलेक्ट्रॉन्स का तो नेगेटिव चार्ज होता, अगर डिफिशियंसी होती तो पॉजिटिव चार्ज होता, बट इस बार हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड से मतलब था। दूसरा क्वेश्चन ये काफी बच्चों ने देखा कि गलत किया, जबकि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बोल रहा है दो पार्टिकल्स हैं, इक्वल मास एंड चार्ज है और सम डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, दो पार्टिकल्स हैं और दोनों पे मास भी दे रखा है और चार्ज भी दे रखा है। तो मास अगर एम माना, चार्ज क्यू है, ये भी आइडेंटिकल है, मास एम है और चार्ज क्यू है, और बोल रहा है resultant force acting on each particle comes out to be zero. Resultant force zero है दोनों पार्टिकल्स पे, रिजल्टेंट फोर्स जीरो है, तो फिर हमें क्यू बाई एम बताना है। तो यहाँ पे अब क्वेश्चन पढ़ के और ऑप्शंस वगैरह देख के ये पता चल रहा है कि हमें ग्रेविटेशनल फोर्स कंसीडर करना है। जनरली हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस में ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं कंसीडर करते हैं, बट यहाँ पे ये क्वेश्चन पढ़ के तुम्हें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे अगर किसी भी एक पार्टिकल पे देखेंगे तो इस पार्टिकल पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा वो तो रिपल्सिव नेचर का होगा, वो इधर लग रहा होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो बोल रखा है कि इस पे नेट फोर्स जीरो है, तो फिर दूसरा फोर्स और कौन सा आएगा, कोई और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो कोई और दिख नहीं रहा है, तो दूसरा फोर्स अब ग्रेविटेशनल ही है, तभी जाके इस पे नेट फोर्स जीरो हो सकता है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स इधर लग रहा होगा, इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स अट्रैक्टिव नेचर का होता है दो मासेस के बीच में, तो ग्रेविटेशनल फोर्स इधर लग रहा है और फिर हमें दोनों को इक्वेट कर देना है तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। अब बस इसमें फॉर्मूला डाल देना है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है दो मासेस के बीच में G M one M two, तो यहाँ पे एम स्क्वायर हो जाएगा, G M square upon R square. अगर हमने इन दोनों के बीच का सेपरेशन आर ले लिया है तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है one by four pi epsilon naught Q one Q two, तो वो हो जाएगा क्यू स्क्वायर, आइडेंटिकल है तो, और अपॉन आर स्क्वायर।
ठीक है, तो यही फॉर्मूला लगाना था बस। अब यहाँ से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया। अब स्पेसिफिक चार्ज, स्पेसिफिक चार्ज क्या होता है वो यहाँ पे स्पेसिफाई कर रखा है कि वो क्यू बाई एम है, तो क्यू बाई एम निकालना है। तो यहाँ से अगर देखोगे तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को अगर इधर ले आओगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो G into four pi epsilon naught करोगे, that is coming out to P Q upon M का स्क्वायर। तो फिर इसका रूट ले लेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो that is correctly given in option D. तो ये क्वेश्चंस, अ, होना चाहिए था सही। आई थिंक कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है तो बैलेंस आउट कैसे होगा, नेट फोर्स जीरो कैसे होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस में जनरली हम ग्रेविटेशनल फोर्स को नहीं कंसीडर करते हैं। बट वो क्वेश्चन पढ़ के तुम्हें ऐसा दिख जाना चाहिए था कि अगर एक पार्टिकल पे नेट फोर्स जीरो है तो दूसरा फोर्स ग्रेविटेशनल भी होगा, और वो ऑप्शंस में भी जी कैपिटल जी वगैरह दिख रहा है, तो फिर वो देख के तुम्हें आइडिया लग जाना चाहिए था ऑप्शंस देख के। तो ये भी इजी ही था, सही होना चाहिए था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन सिंपल से कि magnitude of electric field intensity at a distance x from a charge बता रखा है। तो चार्ज क्यू है और इससे एक्स डिस्टेंस दूर, यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रखा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, इलेक्ट्रिक फील्ड इज ई। तो बोल रखा है कि टू एक्स डिस्टेंस दूर अगर हम कोई एक चार्ज रख देंगे, टू एक्स का मतलब है कि और फर्दर एक्स हम आगे चले गए, तो यहाँ पे बोल रखा है कि आइडेंटिकल चार्ज अगर रख दिया, यानी कि क्यू चार्ज रख दिया, तो इस पे फोर्स कितना लगेगा, तो यहाँ पे फोर्स लगेगा यहाँ वाले फील्ड के अकॉर्डिंग। तो यहाँ वाला फील्ड अगर ई डैश है तो फिर इस पे जो फोर्स लगेगा वो फोर्स लगेगा क्यू इंटू ई डैश। किसी भी चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगता है, चार्ज पार्टिकल पे जो भी चार्ज है और इंटू उसके लोकेशन पे जो फील्ड है। तो अगर मैं इस पार्टिकल पे फोर्स बताना चाह रहा हूं तो इस पार्टिकल का चार्ज है क्यू और इसके लोकेशन पे फील्ड ई डैश है, तो क्यू इंटू ई डैश ये फोर्स हो जाएगा। अभी ई डैश क्या होगा ई के साथ रिलेशन, तो पॉइंट चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, के क्यू बाई आर स्क्वायर होता है। तो ये वाला चार्ज जो है that is a point charge, तो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डिस्टेंस पे अगर जाएंगे तो वो बन जाएगा के, मैं one by four pi epsilon naught को के बोल रहा हूँ, तो के क्यू बाई आर स्क्वायर, तो के क्यू बाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ई डैश क्या होगा, तो E dash will be K Q upon, अब सेपरेशन जो है वो टू एक्स है, तो टू एक्स डिस्टेंस पे जाएंगे तो ये टू एक्स का स्क्वायर बन जाएगा। तो ये बेसिकली देखोगे तो K Q by X square into one by four हो जाएगा, तो this is E by four, तो ये ई बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ से अगर फोर्स हम देख रहे हैं तो that will be Q into E dash की वैल्यू इज ई बाई फोर, तो फिर इसमें सही ऑप्शन ए डी हो जाएगा। अगेन ये भी सिंपल था, ये सबका सही होना चाहिए था और काफी बच्चों ने इसको सही किया भी था। Next, this is again magnitude of electric field intensity E हमें पूछा गया है, such that an electron of mass m and charge E। Electron पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण जो फोर्स चाहिए, electric force equals to its weight। तो वेट कितना होता है, तो वेट होता है mg। अगर चार्ज, ये जो इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है तो इलेक्ट्रॉन का मास m बोल रखा है और चार्ज ई बोल रखा है, तो इसका जो वेट हो जाएगा, वेट तो हो जाएगा mg। तो बोल रखा है कि इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स भी इसके वेट के ही बराबर लगे, तो उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी अगर ई है तो इलेक्ट्रॉन पे जो फोर्स लगेगा, इलेक्ट्रिक फोर्स, वो लगेगा चार्ज इनटू फील्ड, तो वो हो जाएगा ई इंटू ई। तो हमें ई इंटू ई को mg से इक्वेट करना था, तो ये इक्वेट करके फिर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बतानी थी, तो वो ये सेकंड ऑप्शन आ जाएगा। तो इसमें बस वही कॉन्सेप्ट यूज होता है, किसी भी चार्ज पार्टिकल पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड में फोर्स लगता है दैट इज चार्ज इनटू उसके लोकेशन पे फील्ड जहां पे भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें बोल रखा है कि दो चार्ज पार्टिकल्स हैं at a distance x apart, x distance पे दो चार्ज पार्टिकल्स, एक पे चार्ज बोल रखा है प्लस फोर ई है और एक पे चार्ज बोल रखा है कि प्लस ई है। तो at what distance a, at what distance a charge Q must be placed from charge plus E. तो ऐसे क्वेश्चंस में एक सिली मिस्टेक होने के चांस ये हो सकते हैं कि डिस्टेंस प्रॉपर्ली देखा नहीं कि किससे पूछा गया है। तो यहाँ पे ये थोड़ा केयरफुल रहना है कि प्लस ई से डिस्टेंस पूछा गया, तो हम प्लस ई से डिस्टेंस मान लो ले लिया कि यहाँ से कुछ एक्स डिस्टेंस दूर पे यहाँ पे हमने एक चार्ज पार्टिकल को रखा है, इसका चार्ज क्यू है और ये हमें इक्विलिब्रियम में चाहिए। तो इक्विलिब्रियम में होने के लिए इस पे दोनों फोर्सेस बैलेंस होने चाहिए। कौन सा फोर्स दोनों? तो जो एक लेफ्ट वाला पार्टिकल लगा रहा होगा, मान लो इस पार्टिकल को मैं वन बोल देता हूँ और एक राइट वाले पार्टिकल को टू बोल देता हूँ, तो इस पे जो फोर्स लग रहा होगा वन के कारण, तो अगर मान लो मैं इस क्यू को पॉजिटिव मान रहा हूँ, नेगेटिव भी मानेंगे तो आंसर में कोई फर्क नहीं आएगा, अगर पॉजिटिव मान रहा हूँ तो वन के कारण जो फोर्स लगेगा वो इधर लगेगा एफ वन, और एफ वन की वैल्यू कितनी होगी? तो एफ वन की वैल्यू हो जाएगी दो चार्ज पार्टिकल के बीच में फोर्स कूलम्ब्स लॉ से आ जाएगा one by four pi epsilon naught को अगेन मैं के बोल दे रहा हूँ, तो के into Q one, Q one एक है फोर ई और into Q two upon R. यहाँ पे आर कितना है? तो ये डिस्टेंस, अच्छा डिस्टेंस एक्स, इस, इसको फिर हम एक डिफरेंट वेरिएबल बोल देते हैं, लेट अस एक्स तो हमें ऑलरेडी दे रखा है, तो इस, इसको मैं आर बोल दे रहा हूँ, इस वेरिएबल को let us call it R. तो फिर ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, this distance will become x minus R. तो फिर K Q one Q two by R square, तो आर की जगह यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस आर का स्क्वायर, ये एफ वन हो जाएगा, राइट की तरफ लाएगा टू वाले के कारण, तो अगर हमने क्यू को पॉजिटिव मान रखा था ना, तो उसके कारण फिर फोर्स इधर लग जाएगा, रिपल्सिव फोर्स इधर एफ टू लगेगा और एफ टू की वैल्यू हो जाएगी के इंटू यहाँ पे ई इंटू क्यू हो जाएगा, क्योंकि चार्ज ई है अपॉन आर स्क्वायर. तो हमें नेट फोर्स इक्विलिब्रियम में चाहिए कि ये पार्टिकल हमें इक्विलिब्रियम में चाहिए, इक्विलिब्रियम का मतलब होगा कि इस पे हमें फोर्स जीरो चाहिए, तो एफ नेट जीरो करना है हमें, तो F one equal to F two कर देंगे, F one equal to F two करोगे अगर तो देखोगे कि ये आ जाएगा, ऊपर में जो के ई इंटू क्यू वाला टर्म है वो तो कैंसिल ही हो जाएगा, तो four upon x minus R का square equals to one upon R square ये आ जाएगा। तो फिर हम अगर रूट ले लें, तो मैं इधर फिर आगे लिख रहा हूँ, तो ये आ जाएगा, रूट ले लिया तो ये आ जाएगा two R is equals to x minus R, तो यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी एक्स अपॉन थ्री। तो इसमें यही पूछा था, ठीक है। तो इसमें मे भी कुछ बच्चों ने मिस्टेक ये किया होगा कि डिस्टेंस जो निकाला होगा वो निकाला होगा अगर फोर ई से, लेकिन आंसर इसमें पूछा था कि ई से डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस फ्रॉम चार्ज ई, तो वो distance is x by three. Moving on to the next question. Question सारे सिंपल ही हैं, मतलब लास्ट के, लास्ट के एक, आई थिंक लास्ट के दो क्वेश्चंस थोड़े ठीक थे, बाकी तो सारे सिंपल हैं, ऑलमोस्ट वैसे ही क्वेश्चंस हैं जैसा जो क्लास में हम बहुत बेसिक सा क्वेश्चन करते हैं उस तरह के क्वेश्चंस हैं।
तो इसमें बोल रखा है कि x coordinate of a point on the x axis at which electric field हमें जीरो चाहिए, electric field due to the two point charges zero चाहिए। और पॉइंट चार्जेस रखे कहाँ पे हैं, तो एक रखा हुआ है x इक्वल टू जीरो पे, यहाँ पे रखा हुआ है प्लस एट क्यू, और एक रखा हुआ है यहाँ पे minus two Q x equal to L पे। और फिर हमें एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस यही वाला जो लाइन है that is my x axis. तो यहाँ पे हमें चाहिए कि एक्स कोऑर्डिनेट उस पॉइंट का जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है इन दोनों चार्जेस के कारण। तो ऐसे क्वेश्चंस भी हमने क्लास में किए थे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो इसमें आइडेंटिफाई करेंगे कि किस रीजन में होगा जीरो। तो क्या बीच वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा? बीच वाले, कि मान लो इन दोनों चार्ज पार्टिकल्स के बीच में अगर मैं ले लूं कोई पॉइंट तो क्या वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा? तो यहाँ पे नहीं होगा, बिकॉज दोनों के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड अगर देखोगे तो अगर मैं इसको वन बोल रहा हूँ, एट क्यू को अगर वन बोल रहा हूँ और इस माइनस टू क्यू को अगर मैं टू बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे वन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड राइट में होगा और टू के कारण भी इलेक्ट्रिक फील्ड राइट में ही होगा, because electric field positive point charge से अवे होता है और नेगेटिव पॉइंट चार्ज की तरफ होता है। तो फिर दोनों अगर एक ही डायरेक्शन में आ रहे हैं तो कभी जीरो नहीं हो पाएगा। तो फिर अब आता है कि क्या ये माइनस क्यू के राइट में इधर कहीं जीरो होगा या फिर प्लस एट क्यू के लेफ्ट में इधर कहीं जीरो होगा, ये आता है। तो इसमें भी हमने एनालिसिस करने का तरीका देखा था कि अगर मान लो मैं प्लस एट क्यू के लेफ्ट में आ जाऊं तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो एट क्यू है उसके कारण ई वन इधर होगा अवे, और जो नेगेटिव चार्ज है उसके कारण ई टू इधर होगा। तो डायरेक्शन तो अपोजिट आ रहा है, लेकिन क्या कहीं मैग्नीट्यूड बराबर हो पाएगा? एक तो इन्फिनिट पे तो होगा, तो इन्फिनिट वाले तो हमें आंसर नहीं है, फाइनाइट एक्स कोऑर्डिनेट बताना है। तो ये दोनों बराबर नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड होता है कितना पॉइंट चार्ज के कारण, के क्यू बाई आर स्क्वायर, ये होता है इलेक्ट्रिक फील्ड पॉइंट चार्ज के कारण। तो अगर इस वाले पॉइंट पे देखोगे, जिसको मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, तो इस पॉइंट पे ई वन पे अगर देखो तो ई वन पे चार्ज भी ज्यादा है, एट क्यू चार्ज है, और डिस्टेंस भी उसी का कम है। डिस्टेंस उसके लिए कितना है, एट क्यू का डिस्टेंस जो है वो यहां से ये वाला डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस भी कम है और चार्ज भी ज्यादा है, तो न्यूमरेटर भी उसके लिए बड़ा होगा और डिनोमिनेटर छोटा होगा, तो इसका भी इफेक्ट जो होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड को बड़ा करने वाला ही होगा। दैट मींस इलेक्ट्रिक फील्ड के मैग्नीट्यूड में जो दो चीजें हैं, एक है चार्ज और एक है डिस्टेंस, ये दोनों ही इस एट क्यू के ही फेवर में है। तो फिर इधर एट क्यू से लेफ्ट में फाइनाइट डिस्टेंस पे जाके कहीं भी वो एट क्यू का फील्ड हमेशा माइनस टू क्यू के फील्ड से मैग्नीट्यूड वाइज बड़ा रहेगा, तो हमें कोई नल पॉइंट नहीं मिल पाएगा, जीरो नहीं हो पाएगा फील्ड। लेकिन अगर मैं इस माइनस टू क्यू के राइट में देखूं तो यहाँ पे अगर देखूंगा तो जो एट क्यू है उसके कारण फील्ड इधर होगा अवे, और माइनस टू क्यू के कारण फील्ड इधर होगा टूवर्ड्स। अब यहाँ पे फील्ड जीरो हो सकता है, जीरो हो सकता है। क्यों जीरो हो सकता है? बिकॉज एक चीज, एक चीज क्या, जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस माइनस टू क्यू के फेवर में है, कि माइनस टू क्यू का डिस्टेंस इससे कम है और चार्ज जो है वो एट क्यू के फेवर में है, तो दोनों चीजें दो अलग-अलग चार्जेस के फेवर में, तो यहां से कहीं ना कहीं एक नल पॉइंट मिल सकता है। और उस नल पॉइंट का अगर एक्स कोऑर्डिनेट पूछा है तो एक्स कोऑर्डिनेट के लिए फिर हम यहां से ये डिस्टेंस लेंगे, ये इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा, तो इसको अगर हमने एक्स मान लिया तो फिर हमें E one equal to E two magnitude कर देना है, E one equal to E two.
तो E1 होगा एट क्यू के कारण, तो k into eight q upon x square is equals to E two हमने लिया इस माइनस टू क्यू के कारण, तो k into two q. Magnitude लिख रहा हूं चार्ज का, बिकॉज फील्ड में तो हमने ये देखा ना कि पॉजिटिव या नेगेटिव चार्जेस का रोल होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में होता है। जब मैग्नीट्यूड लिखते हैं तो फिर माइनस साइन लिखने की जरूरत नहीं है, हम मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्जेस बस लिख लेते हैं। तो के क्यू अपॉन ये डिस्टेंस जो हो जाएगा वो यहां से ये डिस्टेंस बचेगा। अब यहां से ये डिस्टेंस क्या है, तो दिस डिस्टेंसेस दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन एल है, तो ये आ जाएगा एक्स माइनस एल, तो ये एक्स माइनस एल का स्क्वायर ये हमें करना है। तो यहाँ से अगर देखोगे तो के क्यू तो कैंसिल ही हो जाएगा और ये एट फोर टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। फिर से अगर हम रूट लेंगे तो ये आ जाएगा two into x minus L equals to x. तो यहाँ से एक्स कोऑर्डिनेट कितना दिख रहा है, अ, two x minus two L is equals to x, तो एक्स कोऑर्डिनेट दिख रहा है two L, x coordinate is two L. तो इसमें ये पूछा था। ऐसे, ऐसे क्वेश्चंस में थोड़ा सा पहले एक बार हमें रीजन आइडेंटिफाई करना होता है कि किस, किस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो सकता है, कहां पे जीरो हो सकता है, किस रीजन में हो सकता है, क्या दोनों चार्जेस के बीच में हो सकता है या फिर किसी चार्ज के लेफ्ट राइट में हो सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमने क्लास में किए थे, तो वैसा ही एक सिमिलर सा ही क्वेश्चन था ये। ये नेक्स्ट क्वेश्चन, इस तरह का भी क्वेश्चन हमने क्लास में किया था। इस बार हो सकता है इसमें कुछ बच्चों ने डायग्राम को केयरफुली नहीं देखा होगा। कैसे ऐसे में क्या करते हैं बच्चे, इतनी जल्दीबाजी में होते हैं एग्जाम में भी, एक्चुअल एग्जाम में भी, कि क्वेश्चन देखा और उन तुरंत आंसर करने में लग जाते हैं। तो डायग्राम अगर केयरफुली नहीं देखा, केयरफुली नहीं देखने के कारण क्या हो सकता है, किसी बच्चे ने ये सोच लिया होगा कि सब पे प्लस क्यू ही रखा हुआ है। एक ऐसा भी मिस्टेक हुआ होगा कि सब पे प्लस क्यू रखा हुआ है, लेकिन सब पे प्लस क्यू नहीं ना है, यहाँ पे ये, ये जो है दैट इज माइनस क्यू, ये माइनस क्यू है, तो इस कारण से आंसर जीरो नहीं होगा। अगर सब पे प्लस क्यू होता तब तो आंसर जीरो होता, इस बार आंसर जीरो नहीं होगा। कितना होगा तो उसके लिए इस माइनस क्यू की फील्ड देख लेंगे और बाकी सबके कारण फील्ड देख लेंगे। अब बाकी सबके कारण फील्ड निकालने का तरीका हमने क्लास में सीखा था कि कोई अगर हेक्सागन है, हेक्सागन अगर है, हेक्सागन अगर है, तो ये हमने क्लास में किया था ना ये वाला एग्जांपल कि हेक्सागन है और अगर सब पे पॉइंट चार्ज है, सब पे अगर पॉइंट चार्ज है, सारे पॉइंट्स पे अगर पॉइंट चार्ज है, तब तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, जो सेंटर वाला पॉइंट है यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। लेकिन अगर एक मैं पॉइंट चार्ज हटा दूं, एक पॉइंट चार्ज हटा दूं, या फिर लेट से मैं इसको वन बोल देता हूं, वन बोल देता हूं, तो अगर ये पता करना है कि बाकी वन के अलावा जो बाकी पांच चार्जेस हैं उनके कारण फील्ड कितना होगा, तो उसके लिए हमने क्या अप्रोच देखा था कि अगर मैं बाकी पांच चार्जेस को एक सिस्टम मान लूं, let me use a different colour, हाँ, तो यहाँ पे अगर इन बाकी पांच चार्जेस को अगर मैंने एक सिस्टम मान लिया, ऐसा एक सिस्टम मान लिया और वन को अलग सोचा, तो ये वन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा? वन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड तो नीचे होगा, इससे अवे होगा, इससे अवे होगा, तो वन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, ई ड्यू टू वन। तो अगर वन यहाँ पे प्रेजेंट है, दैट मींस अगर छह चार्जेस प्रेजेंट है इसके वर्टिसेस पे, तब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड तो जीरो होगा। यानी कि वन के कारण जो फील्ड आ रहा है, बाकी पांचों के कारण जो नेट फील्ड होगा वो इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा और इतना ही मैग्नीट्यूड का होगा, तभी तो जाके नेट फील्ड जीरो हो सकता है। यानी कि ई ड्यू टू ऑल जो अदर्स हैं, इसको अगर मैं अदर्स बोल रहा हूँ या सिस्टम बोल रहा हूँ, तो ई ड्यू टू सिस्टम, जिस सिस्टम मैंने पांचों चार्जेस को माना है, तो फिर ये दोनों बराबर होगा, E due to system is equals to E due to one. और कितना होगा E ड्यू टू वन, तो वो हो जाएगा के क्यू अपॉन, अगर चार्ज का मैग्नीट्यूड क्यू माना तो के क्यू अपॉन जो भी डिस्टेंस है, डिस्टेंस सबसे इक्विडिस्टेंट ही हेक्सागन है, तो हेक्सागन में जितने भी ऐसे ट्रायंगल्स देखोगे ना, ये सारे ट्रायंगल्स इक्विलेटरल ट्रायंगल्स बन जाएंगे। तो अगर साइड लेंथ है तो ये भी यही हो जाएगा, तो के क्यू अपॉन ए स्क्वायर, ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा। तो ये होता इस, इस पांचों के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड। अब यहां पे देखेंगे अगर इस क्वेश्चन में, जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, अ, इस क्वेश्चन में अगर मैंने जिसको सर्कल किया उसको अगर छोड़ दूं तो बाकी सबका मिला के ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, वो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, इधर होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, और वो कितना होगा, उसका मैग्नीट्यूड यही हो जाएगा के क्यू बाई ए स्क्वायर। ये इस, इस सिस्टम अगर मैं बोल रहा हूँ, इस सॉरी सॉरी मैं डायरेक्शन अपोजिट बना दिया, या अवे है, डायरेक्शन मैंने अपोजिट बना दिया, ये ई, इसको, इसको मैं सिस्टम बोल रहा हूँ, तो इस सिस्टम के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इससे अवे होगा, अवे होगा, इधर होगा electric field due to system, और ये इस सिस्टम की वैल्यू यही हो जाएगी के क्यू बाई ए स्क्वायर हो जाएगी। और एक माइनस क्यू का फील्ड वो भी इसी डायरेक्शन होगा, माइनस क्यू का फील्ड भी इधर ही होगा, E due to minus Q ये भी इधर ही होगा, और वो भी E due to minus Q कितना होगा, तो E due to minus Q का मैग्नीट्यूड भी इतना ही हो जाएगा के क्यू बाई ए स्क्वायर। और ये दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड एक ही डायरेक्शन में है। ये सिस्टम के कारण इधर क्यों हुआ वो दिख रहा था ना, वो यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं कि जो सिस्टम यहाँ बना रखा है तो इसमें अवे फ्रॉम द सेंटर आ रहा था ऊपर की तरफ, तो यहाँ पे भी वो अवे फ्रॉम द सेंटर हमने कर दिया। तो इस बार ई सिस्टम इधर आ गया और E due to minus Q भी इसी डायरेक्शन में आ गया, इस कारण से ऐड होके फिर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो ओपे बन जाएगा वो twice of K Q upon A square आ जाएगा, क्योंकि दोनों के क्यू अपॉन ए स्क्वायर वाला जो फील्ड है वो एक ही डायरेक्शन में आ रहा है। तो के की जगह अगर one by four pi epsilon naught डालूंगा तो फिर two K will become one by two pi epsilon naught, तो ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह का क्वेश्चन हमने क्लास में तो किया था, वहां पे था कि ये चार्ज नहीं रखा हुआ था, लेट्स से अभी जहां हमने माइनस क्यू रखा था, क्लास में ये क्वेश्चन क्या था कि यहाँ पे चार्ज नहीं रखा हुआ था तब फील्ड क्या है, तो अगर ये माइनस क्यू नहीं रहता, अगर ये नहीं रहता यहाँ पे, तब इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ के क्यू बाई ए स्क्वायर रह जाता, और माइनस क्यू होने के कारण उसी डायरेक्शन में और के Q by A square field आ गया, इस कारण से नेट फील्ड उसका ट्वाइस हो गया। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन ये, two equal negative charges minus Q are fixed at points 0 comma a and 0 comma minus a on the y axis. तो ऐसा कुछ सिचुएशन है कि ये लेट्स से एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो हमने एक चार्ज यहाँ पे रखा है, यहाँ पे चार्ज रखा है माइनस क्यू, और एक चार्ज यहाँ पे रखा है minus Q. Coordinates 0 comma a है और ये 0 कॉमा माइनस ए है, और पॉजिटिव चार्ज हमने रिलीज किया है from a point two A on the X axis. X axis पे कोई पॉइंट है टू ए कॉमा जीरो, यहां पे हमने एक पॉजिटिव चार्ज रिलीज किया है।
तो फिर इस पॉजिटिव चार्ज का मोशन कैसा होगा? तो अगेन ये सेटअप भी हमने क्लास में किया था, बस वहां पे ये फर्क था कि हमने क्लास में क्या क्वेश्चन किया था कि ओरिजिन पे हमने एक चार्ज पार्टिकल रखा था और उसको थोड़ा सा डिस्प्लेस करके फिर हम इसका मोशन डिस्कस कर रहे थे कैसा है, तो वो एसएचएम आ गया था। तो इस बार अगर इस प्लस क्यू पे देखोगे तो प्लस क्यू पे अगर फोर्सेस देखेंगे तो माइनस क्यू जो नीचे वाला है उसके कारण फोर्स कुछ इधर लगेगा और माइनस क्यू जो इधर है उसके कारण फोर्स कुछ इधर लगेगा, ऐसा फोर्स आएगा। नेट फोर्स अगर देखेंगे तो नेट फोर्स इधर आ जाएगा, तो नेट फोर्स इधर तो आ रहा है तो ये इधर आएगा और फिर जब ओरिजिन को क्रॉस कर जाएगा तो इधर आने के बाद उस पर नेट फोर्स भी इधर, इधर लगेगा और सिमेट्री से फिर ये वापस यहाँ पे minus two A comma zero तक आएगा। तो इसका मोशन ऐसा होगा कि ये पहले इधर लेफ्ट की तरफ आएगा, यहाँ पे आके फिर से रुकेगा एक मोमेंट के लिए और फिर ये राइट की तरफ आएगा एंड ऐसा मोशन होगा। तो मोशन ऑसिलेटरी तो होगा, मोशन तो ऑसिलेटरी तो होगा, यानी ये एक्स एक्सिस पे ओरिजिन के अबाउट ऑसिलेट करेगा। तो फिर एक ऑप्शन है कि ऑसिलेटरी है बट नॉट सिंपल हार्मोनिक, और एक है कि सिंपल हार्मोनिक मोशन है। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन होने के लिए हमने कंडीशन देखा था कि वो क्या आया था कि वो एक्स की वैल्यू बहुत छोटी होती थी, जो डिस्प्लेसमेंट होता था कि पार्टिकल अगर यहां से एक्स डिस्प्लेसमेंट पे है, एक्स अगर हमने ओरिजिन से एक्स डिस्प्लेस किया है और एक्स की वैल्यू अगर बहुत छोटी होती है तब वो directly proportional to x force आता था। याद आ रहा है वो कि जनरल एक्स कैरी अगर करोगे तो वो क्लास में हमने कर रखा था, तो उसमें नीचे में एक टर्म आता था x square plus a square का पावर थ्री बाई टू, तो उसमें से अगर हम एक्स स्क्वायर वाले टर्म को नेग्लेक्ट करते थे तब जाके हमें एसएचएम का कंडीशन आता था। तो ये, ये क्लास में एग्जैक्टली हमने सेम क्वेश्चन करा हुआ है, बस इस बार फर्क ये है कि चूंकि एक्स छोटा नहीं है, एक्स कितना है जो ये डिस्प्लेस कर रहे हैं, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इज टू ए, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट अगर टू ए है तो इसके पूरे मोशन के दौरान एक्स छोटा नहीं है। एक्स जब ओरिजिन के बहुत पास होगा तब तो थोड़ी देर के लिए छोटा होगा, बट इसमें तो स्टार्ट कर रहा है टू ए डिस्टेंस से, यानी कि शुरू में वो एक्स की वैल्यू बहुत बड़ी है एज कम, यानी बहुत बड़ी का मतलब ये है कि बहुत छोटी नहीं है, एक ही कंपैरेबल है, जो ये वाला डिस्टेंस ए है इसके कंपैरेबल है, टू ए है इसका, डबल है इससे। तो फिर ये मोशन ऑसिलेटरी तो होगा लेकिन ये एसएचएम नहीं होगा। ये एक बार जाके क्लास में रेफर करना कि हमने जो एक्स का फंक्शन, जो फोर्स था कि फोर्स एट एक्स बताना है अगर है, तो ये हमने क्लास में किया हुआ है, एक बार जाके क्लास नोट्स देखना, फिर से करना। तो force as function of x देखोगे तो इसमें एसएचएम होने के लिए कंडीशन ये आता था, एसएचएम होने के लिए कंडीशन कि एक्स जो होता था that was much much less than a, तब जाके एसएचएम होता था। इस बार जो डिस्प्लेसमेंट इन्वॉल्व है तो that is not very small as compare to a, तो ऑसिलेटरी होगा बट नॉट एसएचएम, तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट ये क्वेश्चन, तो इसमें क्या हुआ, एक हाफ रिंग दिख रहा है, लैम्डा टू चार्ज का एक हाफ रिंग दिख रहा है, यहां से यहां तक एक हाफ रिंग दिख रहा है, हाफ रिंग।
और एक हमें सेमी इन्फिनिट वायर दिख रहा है, दूसरा वाला जो लैम्डा वन वाला है that is a semi infinite wire. तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें बताना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड ओ पे अलोंग वाई एक्सिस हो जाए, तो इसके लिए दोनों का लैम्डा का रेशियो पूछा है। तो इस लैम्डा टू के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, तो लैम्डा टू के कारण यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड देखें अगर ओरिजिन पे तो वो इधर की तरफ होगा, electric field due to lambda two E two, और ये कितना होगा, तो ये होता है हाफ रिंग के कारण, हमने याद किया था रिजल्ट, हाफ रिंग के कारण कितना आ रहा था, टू के लैम्डा बाई आर आता था, टू के lambda upon R, half ring के कारण ये होता था। और इसके कारण जो दूसरा कलर मैं यूज कर लेता हूँ to represent the other wire, तो ये वाला जो यहाँ से वायर है that is a semi infinite wire, और सेमी इन्फिनिट वायर के लिए ये वाला पॉइंट जो है ये एक स्पेशल पॉइंट है कि जो इसके जो नोन एंड है उस नोन एंड से परपेंडिकुलरली लोकेटेड है। तो यहाँ पे हमने देखा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक कंपोनेंट होता है इधर की तरफ, इसको मैं ई वन वाई बोल देता हूँ, और एक कंपोनेंट होता है इधर की तरफ, इसको मैं ई टू वाई बोल देता हूँ। और दोनों component magnitude wise, E one Y magnitude wise कितना होता था, के लैम्डा बाई आर होता था, तो के लैम्डा वन बाई आर, यहाँ पे आर यही जो रेडियस लेट से कैपिटल आर मैंने यूज किया, यहाँ पे लैम्डा टू था। और यही मैग्नीट्यूड वाइज अगर देखें तो magnitude wise E one, sorry E one, मैंने इसको ई, ई वन एक्स लिख देता हूँ, ई वन एक्स, तो ई वन एक्स लेफ्ट की तरफ है और मैग्नीट्यूड वाइज तो वो भी दोनों कंपोनेंट्स के लैम्डा बाई आर होते थे। तो यहाँ पे हमें net electric field Y direction में चाहिए, तो उसके लिए क्या होना चाहिए कि ई वन का जो एक्स वाला कंपोनेंट है जो कि नेगेटिव एक्स की तरफ है, that should cancel E two. E two जो है वो हाफ रिंग के कारण पॉजिटिव एक्स की तरफ फील्ड था। तो फिर एक्सप्रेशंस बस हम लिख देते हैं यहाँ पे, तो ये टू के lambda two upon R is equals to के लैम्डा वन अपॉन आर। तो यहाँ से आर और आर कैंसिल, ये के भी कैंसिल, तो हमें lambda one by lambda two चाहिए या lambda two by lambda one. तो हमें रेशियो यहाँ पे लेट्स से अगर मैं lambda two by lambda one लिखना चाहूँ, lambda two by lambda one, तो दिस इज वन अपॉन टू। अगर lambda one by lambda two पूछा है तो दैट इज टू अपॉन वन। तो charge density lambda one lambda two पूछा है तो lambda one by lambda two हमें करना है, तो वो two by one, two is to one हो जाएगा, टू इज टू वन। अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस जैसे मेंस में कभी आते हैं ना, तो अभी तो जैसे हमने टू इज टू वन ही दिया है, एक, एक ऑप्शन अगर ये भी होता है कि लेट्स से वन इज टू टू होता, तो फिर हमें ये देखना पड़ता है कि रेशियो किसका पूछा गया है। तो उसमें ratio of linear charge density lambda one and lambda two लिखने के बजाय थोड़ा और प्रॉपर्ली लिखा होता कि lambda one by lambda two बताओ। बट JEE main के एग्जाम में कभी-कभी ऐसा होता है कि जो रेशियो पूछते हैं वो बहुत प्रॉपर्ली पूछते हैं, जैसे उसमें पूछ देंगे ऐसे क्वेश्चन में कि बताओ कि lambda one by lambda two क्या है, ये पूछेंगे वो, और उधर आंसर जो होगा वो lambda one by lambda two let से हमारा टू आया है, तो उधर आप ऑप्शन में टू होता ही नहीं है, कभी-कभी ऐसा होता है ऑप्शन में वन बाई टू होता है, और बाकी चार ऑप्शन, बाकी जो ऑप्शंस होते हैं वो फिर वो टू या वन बाई टू से डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं।
तो अगर ऐसा कभी क्वेश्चन आ रहा है jeemain के एग्जाम में, ऐसी मिस्टेक्स होती हैं पेपर में जिसमें जो रेशियो पूछा गया है अगर वो रेशियो आंसर में नहीं है लेकिन उसका रेसिप्रोकल आंसर में है, तो फिर उसको टिक करोगे, उसको टिक कर देना, क्योंकि उसको जब हम चैलेंज करते हैं ना तो वो उनको एक्सेप्ट नहीं करते, उसको फिर, अ, मार्क्स नहीं देते हैं। जिन्होंने जो रेशियो उसका पूछा था उसका जो रेसिप्रोकल आंसर में प्रेजेंट था उस पर वो फिर मार्क्स देते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं करना है कि मेरा मान लो जो रेशियो पूछा वो वन बाई टू आ गया, ऑप्शन में वन बाई टू है ही नहीं, टू है ऑप्शन में, लेकिन तो मैंने मार्क ही नहीं किया, मैं आगे निकल गया क्योंकि मैं बोल रहा हूँ कि ये तो क्वेश्चन गलत है। ऐसे क्वेश्चन में क्या होगा कि अगर वो अपनी गलती एक्सेप्ट करेंगे तो क्वेश्चन बोनस हो जाएगा, बोनस करते हैं वो कुछ क्वेश्चंस, और अगर बोनस नहीं करेंगे तो मार्क्स किसको देंगे? ये लॉजिकली अगर सोचा जाए तो वन बाई टू अगर आ रहा है आंसर लेकिन ऑप्शन में अगर टू है तो टू को ही आंसर देंगे, वन बाई टू तो है ही नहीं वहां पे, तो उसमें टिक करके आना है, छोड़ के आने का कोई फायदा नहीं है कि या तो क्वेश्चन बोनस होगा ऐसा क्वेश्चन, या तो फिर टू वाले को आंसर मिल जाएगा। एक ये क्वेश्चन, तो ऐसा क्वेश्चन हमारे पास मॉड्यूल में भी था, मॉड्यूल में भी है ये क्वेश्चन, बट उसमें थोड़ा सा डिफरेंट क्या था कि जो पॉइंट पी था, तो मॉड्यूल वाला अगर क्वेश्चन सॉल्व किया होगा तो उसमें पॉइंट पी यहाँ पे था, यहाँ पे था। अब हमने पॉइंट पी का बस लोकेशन चेंज किया, पॉइंट पी ऊपर में है, अब यहाँ पे पॉइंट पी, तो यहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हमें बताना है। तो तीन शीट्स हैं, लार्ज शीट्स, तो तीनों शीट्स अगर मैं नाम दे दूं कि लेट से वन टू थ्री अगर बोल दूं, वन टू थ्री, तो वन वाला शीट जो पॉजिटिव चार्ज शीट है तो उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ होगा ई वन, और बाकी दोनों नेगेटिव शीट्स हैं तो ई टू और ई थ्री नीचे की तरफ होगा, ई टू भी नीचे होगा और ई थ्री भी नीचे की तरफ होगा। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड अगर लिखना है तो वो फिर आ जाएगा ई नेट अगर करना है ई एट पॉइंट पी, तो that will be E one minus E two minus E three, और E one minus E two minus E three अगर कर रहा हूँ और ये मैग्नीट्यूड से अगर लिखूंगा तो मैंने ऊपर की तरफ माना है तो ये यहाँ पे के कैप लिख दूंगा, और अगर ये नेगेटिव आ रहा है तो फिर माइनस के कैप में हो जाएगा। जहां पे E one E two E three क्या होगा, तो ई वन क्या होगा, ई वन इज सिग्मा के कारण, तो sigma by two epsilon naught होता है इन्फिनिट शीट्स के कारण, तो sigma by two epsilon naught minus E two की जगह हो जाएगा two sigma upon two epsilon naught. अब यहाँ पे मैं माइनस साइन नहीं लगा रहा हूँ बिकॉज माइनस साइन का ऑलरेडी मैंने डायरेक्शन में अकाउंट ले लिया कि वो डायरेक्शन नीचे की तरफ है, और माइनस ई थ्री में आ जाएगा sigma upon two epsilon naught और यहाँ पे के कैप, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा। ये कितना आएगा, तो ये वाला, ये वाला टर्म तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये minus of sigma upon epsilon naught K cap आ जाएगा। तो फिर ये ऑप्शन ए है। अच्छा, इसमें एक अप्रोच ये भी हमने डिस्कस किया था कि चूंकि इन्फिनिट शीट्स जो होती हैं उनमें फिर इलेक्ट्रिक फील्ड, अगर इन्फिनिट शीट्स हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डिस्टेंस से रिलेशन नहीं है। तो फिर हमने एक अप्रोच ये डिस्कस किया था कि अगर इस पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो हम ये कर सकते हैं कि इस पॉइंट के एक तरफ जितने भी शीट्स हैं उन सबके चार्जेस को एक ही शीट मान सकते हैं। जैसे कैलकुलेशन पर्पस के लिए हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे ये सिग्मा माइनस टू सिग्मा और माइनस सिग्मा है और तीनों ही ये इस पॉइंट से नीचे ही है, तो मैं इन तीनों को मिला के एक ही चार्ज मान सकता हूँ और उस पर जो चार्ज हो जाएगा वो इन सब का एडिशन हो जाएगा। तो इन सब का एडिशन अगर करेंगे तो माइनस टू सिग्मा हो जाएगा। तो एक इफेक्टिवली ये तीनों शीट्स मिलके एक माइनस टू सिग्मा की शीट की तरह बिहेव करेगी, जिसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा वो नीचे की तरफ हो जाएगा। माइनस ऑफ टू सिग्मा है तो नीचे की तरफ हुआ और magnitude wise two sigma upon two epsilon naught.
तो ऐसे भी कर सकते हैं कि तीनों शीट को इकट्ठा मान के उसके चार्ज को एक ही शीट पे दे दिया। और ऐसा क्यों कर पा रहे हैं? बिकॉज इन्फिनिट शीट्स है और इन्फिनिट शीट्स का जो रिजल्ट होता है उसमें sigma by two epsilon naught आता है, उसमें डिस्टेंस मैटर नहीं कर रहा है। तो अगर ऐड भी करेंगे ना तो डिस्टेंस है ही नहीं, तो इफेक्टिवली सिग्मा ही ऐड हो रहा है। यहाँ पे भी अगर देखोगे तो टू एप्सिलॉन नॉट नीचे तो कॉमन ही आ रहा है, तो सिग्मा ही ऐड हो रहा है। तो पहले से ही हम ऐड करके भी आंसर जल्दी से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन तो सिंपल है। एक स्ट्रिंग है लैम्डा पर यूनिट लेंथ, इसका चार्ज है लैम्डा पर यूनिट लेंथ, और एक क्यूब से पास करें, इमेजिनरी क्यूब, यानी कि क्यूबिकल सरफेस हमने सोच लिया, इमेजिन कर लिया, तो उससे मैक्सिमम फ्लक्स बताना है। तो वो जो क्यूब बनेगा that is a close surface. तो क्लोज सरफेस से फ्लक्स निकालने के लिए हम गॉस लॉ यूज करते हैं। तो flux through a close surface, close surface अगर होता है, क्लोज सरफेस, क्लोज सरफेस को हम गॉसियन सरफेस भी बोल देते हैं, तो वो तो Q enclose upon epsilon naught हो जाता है। तो फिर हमें मैक्सिमम फ्लक्स चाहिए, मैक्सिमम फ्लक्स। तो मैक्सिमम फ्लक्स के लिए सबसे ज्यादा चार्ज इंक्लोज हो जाए, और यहाँ पे चार्ज इंक्लोज हो कैसे रहा है, तो उस क्यूब से एक स्ट्रिंग पास कर रहा है जिसका चार्ज पर यूनिट लेंथ लैम्डा है। तो ज्यादा से ज्यादा चार्ज इंक्लोज होने के लिए ज्यादा से ज्यादा लेंथ उससे पास कर जाए। तो किसी भी क्यूब से पास होने वाला एक लाइन सबसे ज्यादा लेंथ का कितना हो सकता है, तो उसके बॉडी डायगोनल के अलॉन्ग पास करा दोगे कि सबसे ज्यादा लेंथ जो पॉसिबल है क्यूब में, क्यूब के थ्रू अगर मैं कोई लाइन पास कर रहा हूं, दैट मींस क्यूब के ही सरफेसेस के दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाला एक लाइन ले रहा हूं, तो what is the maximum possible length that we can get, तो that is the body diagonal length, और वो बॉडी डायगोनल लेंथ थ्री रूट थ्री ए हो जाता है। तो इस कारण से फ्लक्स की जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी फाइव मैक्स, ये हो जाएगा क्यू मैक्स जो हो जाएगा that is root three A into lambda. सबसे ज्यादा चार्ज पास कराएं तो सबसे ज्यादा लेंथ रूट थ्री ए पास करा सकते हैं, और अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो फिर इसमें ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये तो सिंपल सा था। नेक्स्ट ये क्वेश्चन, पॉइंट चार्ज प्लेस्ड है at a height A from vertex of a square of side A as shown. तो यहाँ ऐसा प्लेस्ड है, इसका प्लेसिंग अगर देखो तो प्लेसिंग क्या है कि वो इसके एक कॉर्नर से वर्टिकली ऊपर रखा हुआ है, यानी कि उसके स्क्वायर का जो प्लेन है उस प्लेन से परपेंडिकुलरली जा रहे हैं, लेकिन एक कॉर्नर से ऊपर जा रहे हैं, और फिर हमें फ्लक्स थ्रू द स्क्वायर बताना है। तो इसमें थोड़ी सी सिमेट्री ये यूज कर सकते हैं, जैसे ऐसे अप्रोचेस हमने देखे थे कि हम अपनी तरफ से कुछ और सरफेसेस ऐड करके एक थोड़ा स्टैंडर्ड सा शेप बनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसमें हम ये, ये कर सकते हैं कि हमने अगर ऐसे ही स्क्वायर शीट्स और ऐड कर दिया, जैसे एक स्क्वायर शीट इधर ऐड कर दिया और एक स्क्वायर शीट इधर ऐड कर दिया ऐसा, और एक और स्क्वायर शीट ऐसा ऐड कर दिया, तो ऐसे चार स्क्वायर शीट्स अगर ऐड कर देंगे तो फिर एक हमें यहाँ से यहाँ तक का साइड मिल जाएगा, टू ए साइड मिल जाएगा। और इसी टू ए साइड का अगर मैं ऐसा क्यूब कंप्लीट कर लूंगा, ऐसा क्यूब मैं कंप्लीट कर लूंगा, अगर इस, इस टू ए साइड का अगर मैं क्यूब कंप्लीट कर लूंगा, ये विजुअलाइज कर पा रहा हूं ना, तो फिर ये जो क्यू है वो उस क्यूब के सेंटर पे आ जाएगा। तो क्यूब के अगर सेंटर पे आ गया तो टोटल क्यूब से फ्लक्स कितना होगा, फ्लक्स टू द क्यूब वो हो जाएगा Q upon epsilon naught, flux to the cube ये हो जाएगा क्यू इंक्लोज्ड है। और चूंकि ये उसके सेंटर पे आएगा तो इस जो टू ए साइज का क्यूब हमने बनाया है उसका एक जो सरफेस है, एक, एक जो एक तरह से एक फेस है उसका जो, तो उस फेस को अगर मैं शेड कर रहा हूं तो जो टोटल फ्लक्स है वो सारे फेसेस से इक्वल होगा, बिकॉज फील्ड लाइंस अगर बनाओगे तो फील्ड लाइंस रेडियल सिमेट्री के साथ निकलेगी, तो सारे सरफेसेस जो भी इसके फेसेस हैं सारे फेसेस से equal number of field lines pass करेंगे। तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट अगर सारे फेसेस से मिला के तो एक फेस से वन अपॉन सिक्स टाइम्स हो जाएगा, छह फेसेस हैं टोटल। अब हमारे पास जो पूछा था, हमारे पास जो पूछा है वो वाला एरिया कौन सा है, उसको मैं एक डिफरेंट कलर से शेड कर रहा हूँ, तो वो ये वाला एरिया जिसको मैंने ब्लू से शेड किया। अब ये ए जो ये वाला एरिया जो है वो जो नीचे वाला फेस है, जो क्यूब टू ए का क्यूब था, उस टू ए वाले क्यूब का जो नीचे वाला फेस है वो two A cross two A का एक स्क्वायर है, और ये वाला जो है वो उसका वन फोर्थ है। तो जितने फील्ड लाइंस नीचे जो पूरा यहां से यहां तक का जो टू ए का एक स्क्वायर सरफेस था, इससे जितने फील्ड लाइंस पास कर रही होंगी, इस शेडेड पोर्शन जो कि हमसे पूछा गया था इससे उसका वन फोर्थ पास कर रहा होगा, तो एक वन बाई फोर और लग जाएगा, तो टोटल फ्लक्स हो जाएगा Q upon twenty four epsilon naught. इस तरह का हमने क्लास में भी क्वेश्चन किया था। तो अगेन इसमें इस बार पूरा क्यूब दिखाने के बजाय हमें सिर्फ एक ऐसा प्लेट दिखा के और चार्ज दिखा रखा है, तो हम अपनी तरफ से एडिशनल सरफेसेस ऐड करके एक सिमेट्रिकल सिचुएशन बनाने की कोशिश कर सकते हैं, सो दैट हम गॉस लॉ लगा पाए। और गॉस लॉ लगाने के बाद फिर हम थोड़ी सिमेट्री यूज कर करके जो गिवन चीज था, गिवन क्या था, गिवन एक स्क्वायर था, तो इससे फ्लक्स हम निकाल सकते हैं by using the symmetry in the surface जो कि हमने बाकी सरफेसेस को ऐड करके एक टोटल गॉसियन सरफेस बनाया है। ठीक है, इसके बाद ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ये तो क्वेश्चन भाई एग्जैक्टली क्लास नोट्स का ही क्वेश्चन है ये, कि एक स्फेरिकल पोर्शन हमने रिमूव कर दिया from a solid sphere having a charge distributed uniformly in its volume. तो एक वॉल्यूम चार्ज है, तो वॉल्यूम चार्ज में अगर हम एक स्फेरिकल वॉल्यूम चार्ज में अगर हम एक स्फेरिकल कैविटी बनाते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड जो कैविटी में आ जाता है वो यूनिफॉर्म आ जाता है। ये हमने क्लास में किया था और इसको स्टैंडर्ड रिजल्ट की तरह याद भी रखा था। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म होता है, क्या डायरेक्शन होता था इलेक्ट्रिक फील्ड का? तो अगर जो बाहर वाला सरफेस है यानी कि जो स्फीयर था उस स्फीयर का सेंटर अगर ये है और इसका सेंटर ये है कैविटी का, तो फिर इसी लाइन के डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होता था। तो अगर मान लो ये प्लस रो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड फिर इस पूरे में नीचे की तरफ होगा और ये एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। थोड़ा बड़ा डायग्राम अगर बना दूं तो यहाँ पे लेट्स से कैविटी, हमें कुछ ऐसा कैविटी दिख रहा है, ये बचा हुआ पोर्शन है। तो इस कैविटी में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता था वो electric field let's say solid sphere का सेंटर यहाँ है और कैविटी का सेंटर यहाँ पे, तो इन दोनों को ज्वाइन करने वाला जो लाइन होता था इस लाइन के अलोंग, और किधर होगा, तो अगर ये पॉजिटिव है तो अवे यानी कि इधर की तरफ हो जाएगा, कुछ ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड होता था और ये यूनिफॉर्म होता था। कितना होता था, तो उसके लिए हमारे पास डिस्टेंस कौन सा आ जाता था, ये यहां से लेके यहां तक वाला डिस्टेंस आ जाता था, यहां से लेके यहां तक वाला डिस्टेंस। तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस अगर लेट से आर है तो वो आ जाता था rho r upon three epsilon naught. इसके पीछे लॉजिक क्या यूज बोल सकते हैं, तो हम प्लस रो और माइनस रो, कैविटी जो था यहाँ पे हम प्लस रो और माइनस रो दोनों डाल देते थे, तो फिर प्लस रो का एक पूरा स्फीयर बन जाता था, माइनस रो का एक छोटा स्फीयर बन जाता था। और उस माइनस रो का छोटा स्फीयर के लिए अगर हम सेंटर वाला पॉइंट देख लें, हमने अगर ये याद है कि इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर में यूनिफॉर्म है तो किसी भी एक पॉइंट पे निकाल ले, हर पॉइंट पे वही आएगा। अब अंदर में किस पॉइंट पे निकालना आसान है, तो जो कैविटी का सेंटर है उस कैविटी के सेंटर पे जो माइनस रो वाला स्फीयर होगा उसके कारण अगर निकालोगे कि हमने प्लस रो और माइनस रो दोनों डाल दिया, ये हमने क्लास में डिस्कस किया, तो प्लस रो वाला बड़ा स्फीयर है और माइनस रो वाला छोटा स्फीयर है। अब माइनस रो वाले छोटे स्फीयर के सेंटर पे उस माइनस रो के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, तो सिर्फ जो प्लस रो वाला बड़ा स्फीयर है उसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, और वो कितना होगा, तो प्लस रो के कारण स्फीयर है तो उसके अंदर वाले पॉइंट्स पे ये वाला फॉर्मूला लग जाता है। तो इस बार खैर वैल्यू तो नहीं पूछी थी, बस ये पूछा था कि कैसा होता है। तो ये होता है non uniform, sorry, uh, non zero and uniform, तो इसका जो ऑप्शन बी है वो आ जाएगा। नॉन यूनिफॉर्म तो होता ही है, नॉन जीरो है, नॉन जीरो है। जीरो कब होता है, जब ये कैविटी कॉन्सेंट्रिक हो जाता तब जीरो हो जाता। अगर जो सॉलिड स्फीयर था उसके साथ ये कैविटी कॉन्सेंट्रिक होता तब जीरो होता। अभी तो ये नॉन जीरो है लेकिन यूनिफॉर्म है। अब ये लास्ट की जो दो क्वेश्चंस थे ये थोड़े से ठीक है, मतलब इनको आई थिंक कुछ बच्चों ने कर ही लिया होगा सही। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड ए आर दे रखा है, electric field in region is radially outward with magnitude E equal to A R, where A is a constant quantity and R is distance from center. तो कुछ ऐसा हमारे पास लेट्स से एक सेंटर है, तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा है कि रेडियली, रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर मैं बनाऊंगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे रेडियली आउटवर्ड है, रेडियली आउटवर्ड फील्ड लाइंस हैं, और इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड दे रखा है कि that is A into R. तो फिर हमें बताना है charge content in a sphere of radius A centred at, at the origin. तो अगर हमने एक ए रेडियस का स्फीयर बना लिया, ए रेडियस का स्फीयर बना लिया, this distance is A, A radius का स्फीयर बना लिया, तो इसके अंदर कितना चार्ज कंटेंट है ये बताना है। तो इसके सरफेस पे अगर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड देखा तो इसके सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, यहाँ पे अगर हम सरफेस पे कोई एक पॉइंट ले लें, यहाँ पे पॉइंट ले लें, तो इसके सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होगा और कितना होगा, तो मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड वो ए इंटू आर दे रखा है, तो ये ए अगर है तो ए इंटू ए हो जाएगा, capital A into small A, क्योंकि ये जो डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर है दैट इज ए। तो फिर इससे अगर मैं फ्लक्स निकालूं, इस सरफेस से अगर फ्लक्स निकालूंगा तो फ्लक्स थ्रू द सरफेस, ये जो स्फीयर हमने लिया है स्फीयर, तो अगर मैं फ्लक्स थ्रू स्फीयर बना दूं, निकालूं, तो वो आएगा integral of E dot D A से वो फ्लक्स आएगा। इसमें एरिया वेक्टर जो होगा वो भी बाहर की तरफ ही होगा, एरिया वेक्टर, तो फिर ये आ जाएगा ई डॉट डी ए, तो इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर एक ही डायरेक्शन में, तो ये बन जाएगा E D A cos zero, E D A cos zero, ये आ जाएगा।
ये क्यों कर रहे हैं ये समझ में आ रहा है ना, क्योंकि हमें चार्ज इंक्लोज निकालना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर गिवन है तो मैं इस इलेक्ट्रिक फील्ड को यूज करके फ्लक्स निकाल लूंगा और फिर मैं गॉस लॉ यूज करके क्यू इंक्लोज निकाल लूंगा। तो अभी हम वही कर रहे हैं कि अभी हम फ्लक्स निकाल रहे हैं बाय यूजिंग फ्लक्स का डेफिनेशन कि इस गॉसियन सरफेस अगर निकाल रहे हैं तो ई डॉट डी ए का इंटीग्रेशन करना है, और गॉसियन सरफेस क्लोज है तो एक सर्कल भी हम यहाँ लगा सकते हैं। तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड वो बाहर आ जाएगा, बिकॉज सरफेस के हर पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड का magnitude A into small A ही रहेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर आया, कॉस जीरो भी बाहर आ गया, हर पॉइंट पे सेम ही एंगल होगा, ये सब हमने क्लास में कर रखा है। और ये डीए का इंटीग्रेशन अगर करेंगे तो डीए है एरिया वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड, तो एरिया वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड्स को जोड़ेंगे तो टोटल एरिया आ जाएगा और वो आ जाएगा फोर पाई ए स्क्वायर। तो electric field A into A है, कॉस जीरो तो वन हो गया और into four pi A square, ये आ गया फ्लक्स थ्रू द स्फीयर। और फिर गॉस लॉ यूज कर रहे हैं तो flux through sphere is equals to Q enclosed upon epsilon naught. तो फ्लक्स थ्रू स्फीयर हमारे पास आ गया है फोर पाई ए क्यूब और into capital A is equals to Q enclosed upon epsilon naught. तो इसमें क्यू इंक्लोज फिर आ गया, इधर एप्सिलॉन नॉट को इधर भेज दिया, तो फिर that is given in option C. ठीक है, तो ये एक थोड़ा ठीक क्वेश्चन था, बट इस तरह के क्वेश्चन हमने क्लास में तो कर ही रखे हैं, जहां पे भी रेडियल सिमेट्री होती है तो उस रेडियल सिमेट्री में फ्लक्स निकालना तो हमने क्लास में बहुत बार किया है कि रेडियल सिमेट्री में फ्लक्स वो E into four pi R square आ जाता है। इस बार ए रेडियस का स्क्वायर था तो वो E into four pi A square आ गया और electric field A into A हो गया। ठीक है, एक ये जो लास्ट क्वेश्चन है ये थोड़ा नया क्वेश्चन लगा होगा। तो इसमें बोल रखा है कि ये rod of length L and mass M, charge भी है रॉड पे और हिंज कर रखा है from the ceiling as shown in the figure. Electric field strength E हमने स्विच ऑन किया है, तो what is the angle made by the rod with the vertical in equilibrium state? Equilibrium state में कितना एंगल बनाएगा? तो लेट्स से इक्विलिब्रियम स्टेट यहाँ पे हिंज है, इक्विलिब्रियम स्टेट इस एंगल पे है। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होगा? एक्सटेंडेड बॉडीज में जब भी हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो एक्सटेंडेड बॉडीज में रोटेशनल इक्विलिब्रियम भी होता है और ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम भी होता है। इस पे अगर फोर्सेस देखें तो फोर्सेस, एक तो हमें फोर्स बनाना है इसका वेट, तो वेट कहां पे लगाते हैं? तो वेट लगाते हैं सेंटर ऑफ मास पे, जो इसका सेंटर ऑफ मास ऐसा बीच में होगा तो वेट हमने यहां पे लगा दिया एमजी, वेट हमने यहां पे लगा दिया एमजी। तो एक तो ये फोर्स लगेगा, इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा। अच्छा, इलेक्ट्रिक फोर्स कहां पे लगाएंगे? इलेक्ट्रिक फोर्स कहां पे लगाएंगे? इलेक्ट्रिक फोर्स कहां पे लग रहा होगा? तो ये पूरा रॉड है तो पूरे रॉड पे इलेक्ट्रिक फोर्स हर जगह लग रहा होगा, पूरे रॉड पे हर जगह चार्ज है तो हर जगह उस चार्ज के कारण फोर्स लग रहा होगा। लेकिन अगर टॉर्क लिखना होता है तो हमें एक पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन चाहिए होता है, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन चाहिए होता है। तो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन क्या होगा? तो जहां भी किसी भी बॉडी पे यूनिफॉर्म तरीके से फोर्स लगता है, जहां भी किसी भी बॉडी पे यूनिफॉर्म तरीके से फोर्स लगता है, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें, मान लो किसी बॉडी पे वेट लगता है तो वेट यूनिफॉर्म तरीके से लगता है कि पूरे बॉडी पे पूरी बॉडी पे यूनिफॉर्म तरीके से वेट लगता है, इस कारण से उसका जो point of application of weight आ जाता है वो उसका सेंटर ऑफ मास आ जाता है, जो कि यूनिफॉर्म बॉडीज के लिए वो उसका ज्योमेट्रिकल सेंटर होता है। तो वैसे यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी यूनिफॉर्म है, हर जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम है और लैम्डा भी हर जगह सेम है। तो इस रॉड पे जो इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा वो भी यूनिफॉर्म तरीके से लगेगा, और वो यूनिफॉर्म तरीके से लगने के कारण अगर हमें टॉर्क निकालने के लिए point of application of electric force चाहिए तो वो इसका सेंटर ही आ जाएगा। तो सेंटर पे ही लगा देंगे हम इलेक्ट्रिक फोर्स। किधर लगाएंगे तो इलेक्ट्रिक फोर्स राइट की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये राइट की तरफ इलेक्ट्रिक फोर्स लग जाएगा। इलेक्ट्रिक फोर्स सेंटर पे लगा रहे हैं। अब सेंटर पे क्यों लगा रहे हैं, इसके लिए एक, एक तो ये कर सकते हो कि तुम इंटीग्रेशन से भी निकाल सकते हो, इंटीग्रेशन से भी निकाल सकते हो। तो इंटीग्रेशन से भी निकाल के आंसर वही आएगा। मान लो वर्टिकल स्टेट में देखें तो एक, एक हम यहाँ पे एग्जांपल कर लेते हैं। मान लो एक हमने ऐसा देखा कि वर्टिकल स्टेट जब है, यहीं पे अगर देखा कि हम टॉर्क निकालने के लिए कहाँ पे लगाए इलेक्ट्रिक फोर्स को, ठीक है, तो उसके लिए हमने क्या किया कि अब अगर हमें अभी नहीं पता है तो मैं इंटीग्रेशन यूज करूंगा। कैसे करूंगा, तो मैं लेट से यहां से कुछ एग्जिस्टेंस इधर आ जाऊंगा और यहाँ पे एक डीएक्स लेंथ का एलिमेंट ले लूंगा, डीएक्स लेंथ का एलिमेंट ले लिया, तो ये हमारे पास एलिमेंट हो गया। इस एलिमेंट पे इलेक्ट्रिक फोर्स इधर लगेगा कुछ डीएफई कितना लगेगा, तो लैम्डा इंटू डीएक्स इस पे चार्ज हो जाएगा और इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड ही है, तो इतना फोर्स लग जाएगा। अब इस फोर्स का टॉर्क अगर मैं एक्सिस के अबाउट निकाल रहा हूं, तो टॉर्क अबाउट एक्सिस अगर मैं निकाल रहा हूं, टॉर्क अबाउट एक्सिस, ये मैं अभी इस ओरिएंटेशन की बात कर रहा हूं जब ये वर्टिकल है, तो टॉर्क अबाउट एक्सिस अगर निकाल रहा हूं तो फिर ये जो डीएफई आया है, डीएफई उसका एक्सिस से डिस्टेंस है एक्स, तो ये उस डीएफई का टॉर्क हो जाएगा अबाउट द एक्सिस। और ऐसे सारे फोर्सेस का निकालना है तो फिर हम इंटीग्रेट कर देंगे और इंटीग्रेशन में जीरो टू एल लिमिट्स डाल देंगे, तो ऐसे ये आ जाएगा। और इसमें इंटीग्रेशन अगर हम कर रहे हैं तो ये lambda into d x into E, ये हमारे पास डीएफई था, और into x zero to L, तो इसमें ये लैम्डा इंटू ई बाहर आएगा, एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और लिमिट्स डालेंगे तो ये एल स्क्वायर बाई टू आ जाएगा। तो ये टॉर्क आ गया। तो टॉर्क हमने इंटीग्रेशन से निकाल लिया, बट यहां से एक ऑब्जर्वेशन हम ये कर सकते हैं कि मैंने इसको अगर थोड़ा सा ब्रेक करके ऐसे लिख लिया कि मैंने लैम्डा इंटू एल को एक साथ क्लब कर लिया और इंटू ई और इंटू एल बाई टू कर लिया, ऐसा थोड़ा थोड़ा मैंने टर्म्स को ऐसा लैम्डा इंटू एल को एक साथ क्लब कर लिया। अब लैम्डा इंटू एल जो आ गया वो टोटल चार्ज आ गया, तो टोटल चार्ज और इंटू ई और इंटू एल बाई टू आ गया, तो ये Q into E total electric force हो गया। और एल बाई टू अगर आ रहा है, इसका मतलब यह है कि मैं इंटीग्रेशन जो करके निकाला रिजल्ट, अगर मैं इस इंटीग्रेशन के बजाय अब से आगे से, कि पहली बार मुझे नहीं पता था तो मुझे इंटीग्रेशन ही करना चाहिए, अगर मुझे नहीं पता है कोई रिजल्ट, लेट्स से मुझे नहीं पता है कि हम इस पूरे फोर्स को कहां पे लगा सकते हैं, ये सब डिस्कशन क्यों कर रहे हैं समझ में आ रहा है ना, क्योंकि इस रॉड पे इलेक्ट्रिक फोर्स हर जगह लग रहा है, और अगर हमें टॉर्क लिखना है तो टॉर्क निकालने के लिए हमें, मतलब टॉर्क क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि रोटेशनल इक्विलिब्रियम हमें लगाना है। तो टॉर्क निकालने के लिए एक तो तरीका इंटीग्रेशन है, अगर मुझे बिफोर हैंड नहीं पता है कि हम किस पॉइंट पे फोर्स लगा सकते हैं तो हमें करना इंटीग्रेशन ही चाहिए। बट वो इंटीग्रेशन करके आंसर कुछ ऐसा आ रहा है कि अगर मैं इस पूरे इलेक्ट्रिक फोर्स को यहाँ जो एक्सिस हिंज था उस हिंज से अगर मैं एल बाई टू नीचे ये पूरा इलेक्ट्रिक फोर्स एक ही साथ लगा दूं, F electric is equal to Q into E, और फिर मैं टॉर्क निकालूं तो फिर मेरा आंसर वही आएगा जो कि इंटीग्रेशन से आ रहा है। तो ये जो सेंटर वाले पॉइंट है, इस पॉइंट को हम point of application of the force बोल सकते हैं। पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का मतलब ये होता है कि फोर्स अगर जैसे एक ही पॉइंट पे फोर्स लगता है कभी भी, तो उसका टॉर्क निकालना बड़ा आसान है, आर क्रॉस एफ से टॉर्क निकल जाता है। लेकिन कोई ऐसा बॉडी है जिसपे फोर्स हर पॉइंट पे लग रहा है, हर पॉइंट पे लग रहा है, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स हर पॉइंट पे लगता है, यानी पूरे बॉडी पे हर जगह ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फोर्स की बात कर रहे हैं तो इस रॉड का हर एक एलिमेंट चार्ज था, तो हर एक एलिमेंट पे ही इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है। तो जब पूरे रॉड पे हर जगह फोर्स लग रहा है तो फिर एक पॉइंट पे तो लगा नहीं कि मैं सीधा आर क्रॉस एफ करके टॉर्क निकालूं। तो टॉर्क निकालने का एक तरीका है कि मैं एलिमेंट्स करके उन एलिमेंट्स पे फोर्सेस जो लग रहे हैं उसका टॉर्क निकाल के और इंटीग्रेट कर दूं, या फिर दूसरा तरीका है कि अगर मुझे पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन पता है तो मैं पूरे फोर्स को एक ही पॉइंट पे लगा सकता हूं, which is the point of application of force, so that मैं सीधा एक ही पॉइंट पे अगर फोर्स लगा पा रहा हूं तो फिर उसका टॉर्क निकालना इजी है। लेकिन वो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन पता होना चाहिए, कुछ भी पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन नहीं ले सकते हो। तो ये geometrical centre point of application वैसे केसेस में आ जाता है जहां पे फोर्स पूरी बॉडी पे यूनिफॉर्म लग रहा है। तो इसको हम एज ए नोट लिख भी सकते हैं कि if force acts, if force acts uniformly, uniformly का मतलब समझ में आ रहा है ना कि पूरे बॉडी पे semi, similar distribution of force है, कि ऐसा नहीं कि कहीं पे ज्यादा फोर्स लग रहा है कहीं पे कम फोर्स लग रहा है। वो कब हो सकता है? जब ये रॉड मान लो यूनिफॉर्मली चार्ज नहीं होता, अगर यूनिफॉर्मली चार्ज नहीं होता, लैम्डा की वैल्यूज अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग होती, तो इस रॉड पे फिर जो इलेक्ट्रिक फोर्स लगता वो यूनिफॉर्म नहीं होता, और यूनिफॉर्म नहीं होता तो फिर उसका टॉर्क निकालने के लिए हम इसको इस मिड पॉइंट पे नहीं लगा सकते थे टोटल फोर्स को। ये समझ में आ रहा है? तो इसीलिए यूनिफॉर्म वर्ड इंपॉर्टेंट है। तो if force acts uniformly on a body, the point of application, the point of application can be taken, can be taken as the geometrical center, geometrical center of the body. और ये पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन लेने की जरूरत क्यों पड़ रही है, क्यों ले, कब लेते हैं हम, मैं पर्पस क्या क्यों ले रहे हैं, तो लेते हैं for the purpose of calculation of torque, for the purpose of calculation of torque, for the purpose of calculation of torque, ऐसा। और ये हमने डिराइव करके देखा। अभी हमने एक ओरिएंटेशन के लिए किया, ओरिएंटेशन वर्टिकल वाला ओरिएंटेशन, बट ये हर ओरिएंटेशन के लिए होगा कि पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन इस ओरिएंटेशन में जो अगर किसी थीटा एंगल पे है तो भी देखोगे टॉर्क निकाल के, तो इंटीग्रेशन से टॉर्क निकालोगे तो वही आएगा कि अगर मैंने पूरे फोर्स को सीधा यहां पे लगा दिया।
ठीक है, तो अभी हमने वही किया है कि यहाँ पे इसका जो सेंटर था उसी सेंटर वाले पॉइंट पे, सेंटर तो चलो मैंने लिखा ही हुआ था पहले, तो सेंटर वाले पॉइंट पे एमजी तो लगता ही है, एमजी तो सेंटर ऑफ मास पे लगता है, और यूनिफॉर्म बॉडीज के लिए centre of mass geometrical centre होता है। इलेक्ट्रिक फोर्स भी इस पे यूनिफॉर्म तरीके से लग रहा था, इस कारण से इलेक्ट्रिक फोर्स का ही पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन सेंटर ही हो गया। एक हिंज भी फोर्स लगा रहा होगा, हिंज भी फोर्स लगा रहा होगा, हिंज भी फोर्स लगा रहा होगा, बट हिंज फोर्स की हमें जरूरत तब पड़ेगी जब लेट्स से हमें फोर्स इक्वेशन बनाना है। बट अगर मैं इसी हिंज के अबाउट, लेट्स से अगर ये हिंज है तो मैं हिंज के अबाउट अगर टॉर्क बैलेंस कर दूं, टॉर्क अबाउट हिंज जीरो कर दूं, तो हिंज जो भी फोर्स लगा रहा होगा उस फोर्स का टॉर्क तो हिंज के अबाउट जीरो हो जाएगा, तो उसमें मुझे सिर्फ एमजी और एफई के टॉर्क की ही जरूरत पड़ेगी। तो इक्विलिब्रियम में अगर ये वर्टिकल के साथ एंगल थीटा बना रहा है, तो अगर एमजी का टॉर्क लिख रहा हूं तो एमजी का टॉर्क क्लॉकवाइज होगा और उसके लिए फिर यहाँ ये डिस्टेंस आएगा। अब ये डिस्टेंस कितना होगा, तो ये एल बाई टू है बिकॉज सेंटर है, तो ये एल बाई टू है, तो this will become L by two sine theta. तो एमजी का अगर मैं क्लॉकवाइज टॉर्क लिख रहा हूं तो वो आ जाएगा mg into L by two sine theta. ये आ गया एमजी का क्लॉकवाइज टॉर्क। इलेक्ट्रिक फोर्स का एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क, तो उसके लिए फिर यहां से कुछ ये डिस्टेंस आ जाएगा, ये डिस्टेंस, यहां से ये वाला डिस्टेंस। अब ये डिस्टेंस कितना है, तो this is L by two cos theta, तो ये आ जाएगा एफ ई और into L by two cos theta. ठीक है, ये हमने टॉर्क बैलेंस कर दिया, एमजी का क्लॉकवाइज टॉर्क और इलेक्ट्रिक फोर्स का एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क उनको बैलेंस कर दिया। तो यहाँ से एल बाई टू वाला टर्म तो कैंसिल ही हो जाएगा, तो sine theta upon cos theta tan theta बन जाएगा। इलेक्ट्रिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स कितना लिखना है, तो हमने एक ही पॉइंट पे पूरा फोर्स लगा दिया था, और ये फोर्स कितना लगाना है, पूरा चार्ज, तो पूरा चार्ज इस पे है लैम्डा इंटू एल पूरा चार्ज है और इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड, तो एफ ई की जगह हम lambda into L into E डाल रहे हैं और अपॉन एम जी, ये टैन थीटा हो जाएगा। तो इसमें यही पूछा था कि what is the angle made by the rod with the vertical in equilibrium state, तो वही एंगल हमने यहाँ पे थीटा लिया है, और थीटा कैसे आ रहा है, तो टैन थीटा आ रहा है lambda L E upon M G, तो ये फिर ऑप्शन ए में प्रेजेंट है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है ये? अच्छा, इसमें होमवर्क में ये अभी ये इक्विलिब्रियम एंगल है, तो हमने रिलीज किया था इनिशियली वर्टिकल सिचुएशन से, तो वर्टिकल जो इनिशियली जब वर्टिकल रखा था रॉड को, तो that situation is not equilibrium situation, equilibrium तो इतने एंगल पे आ रहा है। तो तुमसे अगर एक ये पूछा जाए, ये होमवर्क में कर सकते हो कि इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन फाइंड करना, होमवर्क में एक मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूं कि find initial angular acceleration, acceleration of the rod after releasing, after releasing, releasing from the vertical position, vertical orientation. जो vertical orientation initially diagram में दिखा रखा है ना, वर्टिकल ओरिएंटेशन, तो इस वर्टिकल ओरिएंटेशन से अगर हम रिलीज करेंगे तो फिर इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा ये बताना है।
ये बात समझ में आ रही है? इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन। तो ये एक बार होमवर्क में करोगे कि एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो कब है। जीरो तो इक्विलिब्रियम का मतलब है कि इक्विलिब्रियम किसी भी रिजिड बॉडी के लिए अगर इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो उसका ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम भी है। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम विल मीन कि उसके सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन जीरो है, और रोटेशनल इक्विलिब्रियम विल मीन कि अल्फा उसका जीरो है, एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो है। तो एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो इस थीटा के लिए है जो हमने कैलकुलेट किया है। तो इनिशियली जो था उस पोजीशन पे एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो नहीं है, कितना है ये तुम्हारा होमवर्क है, ये तुम्हें निकालना है। अब दे तो दे ही रखा है कि मास वगैरह दिया हुआ है। अच्छा, इसमें एक अगर ये पूछा जाए कि ठीक है इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन अभी के लिए इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन निकालोगे, उसके बाद फिर acceleration of centre of mass भी निकाल सकते हो। इनिशियल फिर ए पार्ट में अगर ये कर लिया, बी पार्ट में find acceleration of centre of mass ये भी कर सकते हो। तो अल्फा आ गया तो सेंटर ऑफ मास का भी एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो इसके ऐसे एक, कुछ एक पार्ट्स बना के होमवर्क में कर सकते हो। तो ये quiz का डिस्कशन हमारा कंप्लीट हो गया। तो quiz ओवरऑल तो इजी था, बट इसमें जैसे लास्ट के एक ये वाला क्वेश्चन, एक इससे पहले वाला क्वेश्चन, वो थोड़े अच्छे क्वेश्चन थे। तो काफी बच्चों ने अच्छा किया है quiz में। तो जो भी ऐसी Quizzes होंगे आगे रेगुलरली participate करो, इससे तुम्हारा टाइम मैनेजमेंट इंप्रूव होगा कि पर क्वेश्चन जो हम टाइम देते हैं तो पर क्वेश्चन टाइम का एक अच्छा सेंस आएगा। हम अपनी तरफ से थोड़ा सोच के ठीक ठाक ही टाइम देते हैं, ऐसा कुछ कम टाइम नहीं देते, but within this time frame you should be able to solve this questions. इससे ज्यादा अगर टाइम लग रहा है तो फिर दिक्कत है, मतलब इससे ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, बिकॉज टाइम मैनेजमेंट खासकर जो jeemain का एग्जाम होता है उसमें टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा फैक्टर होता है। Rather than knowing the concepts, time management बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, चलो तो आज का सेशन हम, अ, यहीं तक रखते हैं। क्लास तो आज हम नहीं कर रहे हैं। क्लास जो नेक्स्ट क्लास होगी Physics की, उस नेक्स्ट क्लास में पहले जो छूटा हुआ पोर्शन है हमारा वो हम कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Okay, okay students, then I think we are done here. Okay, then you can leave the meeting. I am also ending the meeting now. Okay guys, uh, जाके आज फिर से कुछ quiz के क्वेश्चन जो भी गलत हुए थे एक बार रिवाइज कर लेना। Quiz का क्वेश्चंस ये वाला जो हम डिस्कशन कर रहे हैं इसके नोट्स मैं भेज दूंगा, अ, तुम्हें, तुम तक। तो जो भी क्वेश्चंस गलत हुए थे उसको एक बार जाके आज देखना क्यों गलत हुए थे। Okay, good night all.